Big O notation का यूज़ ये मेजर करने के लिए होता है कि जैसे आपका प्रोग्राम का जो इनपुट है वो बढ़ता है, उसकी साइज़ बढ़ती है, वैसे आपके प्रोग्राम की रनिंग टाइम या तो फिर स्पेस रिक्वायरमेंट कैसे बढ़ती है। और मोस्ट ऑफ द टाइम जब big O notation की बात होती है तो लोग रनिंग टाइम की ज़्यादा बात करते हैं, स्पेस रिक्वायरमेंट उतना इम्पोर्टेंट नहीं होता है, रनिंग टाइम मेन फोकस होता है। जैसे एक python में प्रोग्राम है ये फू, ओके, और वो एक अरे है उसको इनपुट लेता है, और जब अरे की साइज़ हंड्रेड है तो प्रोग्राम रन होता है पॉइंट ट्वेंटी टू मिली सेकेंड में, लेकिन जब साइज़ होती है थाउजेंड तो उसको लगते हैं टू पॉइंट थ्री मिली सेकेंड। अब ये मेरे कंप्यूटर का टाइम है, आपके कंप्यूटर धीरा है फास्ट है, उसके हिसाब से ये टाइम चेंज होगा। इसीलिए जब प्रोग्राम की रनिंग टाइम का मेजरमेंट होता है तो एब्सोल्यूट टाइम कोई नहीं देखता, क्योंकि depending upon hardware time vary होता है। तो हम एक ये कर सकते हैं कि हम थोड़ा मैथ का यूज़ कर सकते हैं। जैसे ये मैंने चार्ट क्या बनाया कि प्रोग्राम की साइज़ मतलब इनपुट जो है उसकी साइज़ जैसे बढ़ती है वैसे टाइम कैसे बढ़ता है। तो आपने देखा होगा कि सौ अगर साइज़ है तो twenty two milli second, point twenty two, thousand के लिए टू पॉइंट थ्री, तो थोड़ा लीनियर रिलेशन लगता है, राइट। आपको थोड़ा लीनियर मैथ, लीनियर अलजेब्रा पता होना चाहिए कि ऐसी एक लाइन ड्रॉ कर सकते हो आप कि देखो साइज़ यहाँ पे अगर टेन है तो ट्वेंटी टू मिली सेकेंड, अगर थाउजेंड है तो टू पॉइंट थ्री। तो अगर मैथमेटिकल इक्वेशन बनानी है तो होगा time equal to A cross N plus B, जिसमें ए ये है स्लोप है लाइन का, ओके। तो जैसे ये सिंपल है, वैसे कोई मतलब हाई फाई मैथ नहीं है। अगर आप एन की जगह अगर हंड्रेड रख दो तो आपको पॉइंट ट्वेंटी टू मिलेगा, थाउजेंड मिला तो टू पॉइंट थ्री मिलेगा। और ये बी जो होता है कांस्टेंट होता है। तो जब big O notation हम मेजर करते हैं तो हम ऐसा नहीं बोलते हैं, एक तो यह है मैथमेटिकल इक्वेशन का यूज़ करो, लेकिन मैथमेटिकल इक्वेशन का यूज़ करना थोड़ा कॉम्प्लेक्स हो जाएगा, इसलिए हमने है ना मैथमेटिकल इक्वेशन पर से एक थोड़ा सिंप्लीफाइड वर्जन निकाला है जिसको Big O बोलते हैं। और वो सिंप्लीफाइड वर्जन निकालने के लिए आपको थोड़े रूल रन करने पड़ेंगे। पहला रूल तो ये है कि फास्टेस्ट ग्रोइंग टर्म है उसको रखो, बाकी सब निकाल दो। तो यहाँ पे बी एक कांस्टेंट है जैसे फाइव सेवन, और ये फास्टेस्ट ग्रोइंग टर्म जैसे इसको सौ है, अगर मान लो ए की वैल्यू है दो और एन अगर सौ है तो सौ इंटू टू क्या होगा दो सौ, बी पाँच है तो दो सौ पाँच, लेकिन एन की वैल्यू मिलियन है तो million into two two million, तो उसके सामने बी की वैल्यू उतनी मायने नहीं रखेंगे, इसलिए बी को ड्रॉप कर देने का। जो भी फास्टेस्ट ग्रोइंग टर्म है उसको रखो, बाकी सब ड्रॉप करो। दूसरा रूल यह है कि आप कांस्टेंट को ड्रॉप कर दो।
इस इक्वेशन में ए कांस्टेंट है तो उसको हमने ड्रॉप कर दिया तो हमारी एल्गोरिथमिक complexity हो गई बिग ओ ऑफ एन। ये python का एक सिंपल प्रोग्राम है जो इनपुट नंबर्स को लेके सारे नंबर का स्क्वायर करके वो नया लिस्ट रिटर्न करेगा, ठीक है। मैंने ये एक आपको दिखा दिया है एक सैंपल इनपुट कि अगर दो पाँच आठ नौ है तो ये फंक्शन सिर्फ नंबर को स्क्वायर करके रिटर्न कर देगा, ओके। बहुत ही सिंपल प्रोग्राम है। इसकी complexity है ऑर्डर ऑफ एन, क्योंकि जैसे नंबर्स बढ़ेंगे वैसे उसका टाइम है वो लीनियरली बढ़ेगा, ओके। दूसरा प्रोग्राम देते हैं, चलो अगर मेरे पास कोई फू करके प्रोग्राम है जिसमें अरे में हंड्रेड डालूँ या थाउजेंड डालूँ या टेन थाउजेंड डालूँ, टाइम ऑलमोस्ट सेम रहता है, देखो ऑलमोस्ट सेम है, तो उसको आप ऐसे ग्राफ में रिप्रेजेंट कर सकते हो। तो यहाँ पे आपका टाइम कांस्टेंट रह रहा है, ओके। तो जब लीनियर इक्वेशन में आपको रिप्रेजेंट करना है तो आप बोलेंगे time equal to A, A is a constant. अगर ये है पाँच या सात तो ये कांस्टेंट है, ठीक है। तो अब हमारा रूल क्या था कि फास्टेस्ट ग्रोइंग टर्म तो एक ही टर्म है ए, और कांस्टेंट को ड्रॉप कर दो। तो यहाँ पे कांस्टेंट ए है तो उसको मान मान लो ए क्रॉस वन ऐसा बोल सकते हो, right, A A multiplied by one, A into one, तो इसकी complexity हो जाएगी ऑर्डर ऑफ वन। दूसरा प्रोग्राम दिखाता हूँ। इस प्रोग्राम में हम एक अरे इनपुट में डालते हैं जिसमें प्राइस है। देखिए प्रोग्राम है ना, price to earning ratio calculate कर रहा है, जो फर्स्ट एलिमेंट है अरे का उसमें से, फर्स्ट नहीं जो इंडेक्स से हम एलिमेंट सप्लाई करते हो, ये फर्स्ट हो सकता है फिफ्थ, लेकिन ये पूरी अरे का पीई कैलकुलेट नहीं कर रहा है, सिर्फ एक नंबर एक लोकेशन का पीई कैलकुलेट कर रहा है, ठीक है। तो आप थोड़ा सोचिए, तो इसका टाइम कांस्टेंट ही रहेगा। अगर प्राइजेस अरे है, इसकी साइज मिलियन है या तो फिर टेन मिलियन है, इसका टाइम कांस्टेंट ही रहेगा, क्योंकि आप स्पेसिफिक इंडेक्स पे जाके वैल्यू निकालते हो दोनों अरे में से और इसको डिवीजन करके रिटर्न कर देते हो। बहुत ही सिंपल फंडा है। तो इसका हो गया algorithmic complexity order of one. ये प्रोग्राम देखते हैं, इसमें हम डुप्लीकेट नंबर फाइंड करने का ट्राई कर रहे हैं, ठीक है। और इसमें हमने दो फॉर लूप घुमाई है। जैसे ये नंबर है, इसमें डुप्लीकेट कौन से है, तीन, देखो तीन डुप्लीकेट है, छः डुप्लीकेट है, हमें फर्स्ट डुप्लीकेट ढूंढना है तो तीन होगा, तो हम दो फॉर लूप घुमा सकते हैं, ठीक है। और दूसरी फॉर लूप जब पहली फॉर लूप वाले नंबर को मैच करेंगे तो बोलोगे भैया डुप्लीकेट मिल गया, ओके। अब इसको हमें मैथ इक्वेशन में रिप्रेजेंट करना है तो ऐसे कर सकते हैं कि a into n square plus b, क्योंकि जब दो लूप होती है तो जनरली एल्गोरिथमिक complexity हो जाती है एन स्क्वायर, क्योंकि अगर देखो आउटर लूप अगर अगर मेरी एरे में कितने नंबर है? तीन तीन छः सात, आठ आठ नंबर है। और दूसरी लूप भी उतनी ही बार घूमेगी, ओके, थोड़ी कम घूमेगी लेकिन ऑलमोस्ट उतना। तो eight into eight sixty four, अगर सात है तो सात इंटू सात फोर्टी नाइन, तो इसीलिए एन बोलते हैं, एन और एन, एन स्क्वायर, ओके। और इसमें जब आप फास्टेस्ट ग्रोइंग टर्म रखोगे तो वो ए एन स्क्वायर होगा, तो बी ड्रॉप हो जाएगा। उसके बाद में दूसरा रूल क्या है, कांस्टेंट को ड्रॉप करना, मतलब ए को ड्रॉप करना, तो आपकी complexity हो जाएगी ऑर्डर ऑफ एन स्क्वायर। ये वाला प्रोग्राम पहले वाले प्रोग्राम जैसा ही है, जिसमें पहली, पहले ब्लॉक में मैंने डुप्लीकेट ढूंढा और दूसरे ब्लॉक में मैंने जो इसका इंडेक्स है वो प्रिंट किया, ठीक है। अब पहले ब्लॉक की में कितने आइटरेशन हुए, एन स्क्वायर, क्योंकि दो फॉर लूप है, दो फॉर लूप है तो एन स्क्वायर, एक फॉर लूप है तो एन। तो इसकी complexity क्या होगी? वेल mathematical इक्वेशन का सोचिए तो ऐसी हो जाएगी A N square plus B N plus C. लेकिन हमें फास्टेस्ट ग्रोइंग टर्म ही रखना है। इसमें फास्टेस्ट ग्रोइंग टर्म है ए एन स्क्वायर। क्यों? क्योंकि अगर एन एक है तो चलो ये सारे नंबर सेम हो गए, लेकिन एन जब मिलियन हुआ तो मिलियन इंटू मिलियन बहुत बड़ा नंबर हो जाएगा और ये बाकी के है ना फुद्दू जैसे नंबर दिखेंगे भी नहीं, इसीलिए हम फास्टेस्ट ग्रोइंग नंबर को ही रखते हैं। अब आ गया ए एन स्क्वायर, उसमें से कांस्टेंट को ड्रॉप करो, मतलब ए को ड्रॉप करो, तो आपकी complexity हो गई ऑर्डर ऑफ एन स्क्वायर। तो ये जो पूरा प्रोग्राम है, पूरे प्रोग्राम की दोस्तों, पूरे प्रोग्राम की complexity है ऑर्डर ऑफ एन स्क्वायर। ऐसा मत बोलो कि इसकी complexity है एन स्क्वायर प्लस एन, क्योंकि हमें फास्टेस्ट ग्रोइंग टर्म ही रखना है, दूसरा टर्म हमें ड्रॉप करना है, इसीलिए इसकी complexity order of N square. अब हम ऐसा क्यों करते हैं, ये दो रूल होने का रीजन क्या है, तो हम वो देखेंगे। चलो मैंने एक एग्जांपल दिया है कि मेरे प्रोग्राम की complexity है five N square plus three N plus twenty in terms of mathematical equation. अब एन की वैल्यू जब बहुत लार्ज है तो बी एन प्लस सी बहुत इरिलेवेंट हो जाता है। अभी देखो एन मैंने बहुत इतना भी लार्ज नहीं लिया, मैंने थाउजेंड लिया, तो जब थाउजेंड लेते हो तो पहले टर्म की वैल्यू हो जाती है फाइव मिलियन और दूसरे टर्म की कोई मायने नहीं रखता। अगर एन की वैल्यू है टेन थाउजेंड तो ये वैल्यू बहुत ही बड़ी हो जाएगी। इसीलिए हम फास्टेस्ट ग्रोइंग टर्म इस इक्वेशन में है फाइव एन स्क्वायर, उसी को ही रखते हैं, बाकी सब कचरा जो है उसको ड्रॉप कर देंगे। थ्री एन प्लस ट्वेंटी को हम ड्रॉप कर देते हैं। तो जो रनिंग टाइम ग्रोथ है उसको बोलते हैं time complexity. और स्पेस का भी ग्रोथ होता है जब हम प्रोग्राम में कोई वेरिएबल यूज़ कर रहे हो, कोई भी डायनेमिकली मेमोरी का एलोकेशन कर रहे हो तो स्पेस में भी complexity होती है। लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम लोग जब डिस्कशन करते हैं Big O की तो वो time complexity को ज़्यादा डिस्कशन करते हैं। अब मैं एक बाइनरी सर्च का आपको एग्जांपल देता हूँ। देखिए, एक सॉर्टेड अरे है मेरे पास, चार नौ पंद्रह। देखो ये ऑर्डर में सारे नंबर जो है ऑर्डर में है और हमें ढूंढना है 68 को। हमें पता नहीं है ये 68 कहाँ है और हमें उस नंबर को ढूंढना है। आप बोलोगे कि ये नंबर यहाँ है, लेकिन भैया आपको दिखता है, प्रोग्राम को दिखता नहीं है, प्रोग्राम को ढूंढना पड़ता है। ओके, तो एक सिंपल अप्रोच है, आप पहले नंबर से चालू करो, एक करके एक सर्च करो। ओके, तो इसकी complexity होगी ऑर्डर ऑफ एन, बिकॉज अगर 100 नंबर है तो 100 बार आपको आइटरेट करना पड़ेगा वर्स्ट केस में, हज़ार है तो हज़ार, इसलिए एक जब फॉर लूप होती है तो होती है ऑर्डर ऑफ वन। लेकिन एक बाइनरी सर्च करके एक कूल टेक्निक है जिसमें आप सबसे मिडल एलिमेंट को पहले देखते हो। अब मिडल एलिमेंट है कोई भी थर्टी फोर ट्वेंटी वन, ठीक है, इवन नंबर है तो कोई भी मिडल एलिमेंट ले लो। तो अब देखो कि ट्वेंटी वन जो नंबर है वो सिक्सटी एट से बड़ा है या कम है? वेल, कम है। तो अगर कम है तो आपको एक पता चल जाए कि जो लेफ्ट हैंड साइड अरे है, जो ट्वेंटी वन के लेफ्ट वाले नंबर, उसमें तो सिक्सटी एट होगा नहीं, क्योंकि सिक्सटी एट राइट हैंड साइड में ही होना चाहिए, क्योंकि ये सॉर्टेड अरे है, ऑर्डर में है। तो आप, मैंने ये सब ग्रे कर दिया, तो उस वाले अरे को आपने डिस्कार्ड कर दिया। बाद में फिर से मिड एलिमेंट ढूंढो, तो thirty four, fifty seven, sixty eight, twenty, ninety one में मिड कौन सा है, फिफ्टी सेवन या सिक्सटी एट, कोई भी ले सकते हो। तो फिफ्टी सेवन ले लिया, तो उसमें भी चलो फिफ्टी सेवन कम है तो लेफ्ट वाली एरे पूरी डिस्कार्ड कर दी। तो अब पता चल गया राइट में है, तो राइट का अगर आप मिडल लोगे तो सिक्सटी एट आएगा, तो सिक्सटी एट में आपको पता चल जाएगा कि यही है सिक्सटी एट नंबर इस लोकेशन पे है। तो आपको टोटल इतने आइटरेशन हुए कि हर एक आइटरेशन पे आप अपना सर्च स्पेस है उसको हाफ कर रहे हो। आपको पता चला मैं क्या बोल रहा बोल रहा हूँ? पहले आठ एलिमेंट थे, जब मिडल एलिमेंट चेक करके डिसाइड किया कि हमें राइट हैंड साइड में देखना है, तो लेफ्ट के सारे चार एलिमेंट है वो डिस्कार्ड कर दिए। तो आप, आपको अभी चार नौ पंद्रह ये सब देखने की ज़रूरत नहीं है। तो हर एक आइटरेशन में आप आधे एलिमेंट निकाल देते हो, ठीक है। तो के आइटरेशन के बाद आपका होगा n by two raise to k, ये हमने हमने मैथ दिखा दिया है। अब ये समझते हैं कि इसकी अल्गोरिथमिक complexity क्या होगी। तो देखो, के आइटरेशन के बाद आपका हो गया search space n divide by two raise to k. अब उस पर थोड़ा मैथ करते हैं। तो मैथ करने से क्या होगा कि one is equal to n divide by two raise to k हो गया।
और अगर आपको थोड़ा मैथ पता है तो हम टू रेस टू के को यहाँ पे ला सकते हैं, तो two raise to k into one हो गया टू रेस टू के, तो एन और बाद में एन को मैंने ऐसे लेफ्ट हैंड साइड में ला दिया, तो n is equal to two raise to k. अब दोनों साइड पे हम लॉग रख सकते हैं, मैथ में पढ़ा होगा कि लॉग दोनों साइड पे रखो तो इक्वेशन सेम ही रहती है। इसके बाद में हम ये जो k है उसको आगे ला दें, तो k आगे ला गया तो यह हो गया लॉग टू टू टू। अब लॉग एन टू एन होता है वन, तो ये ये निकल जाएगा, तो इक्वेशन होगी k equal to log n base two, ठीक है, k equal to log n base two. तो इसीलिए इसको बोलते हैं k जो है वो आइट्रेशन है, आइट्रेशन कितने आइट्रेशन, तो इसीलिए इसको बोलते हैं ऑर्डर ऑफ लॉग एन, कि के आइट्रेशन में आपको जो आपका जो प्रोग्राम है उसकी complexity हो गई ऑर्डर ऑफ लॉग एन। तो यहाँ पे मेरे एलिमेंट कितने थे, एट, तो मैं इक्वेशन में रखूँगा कि ऑर्डर ऑफ लॉग एन मतलब लॉग एट, तो टू रेस टू थ्री, तो मुझे पता चल जाएगा कि तीन आइट्रेशन में आंसर आ जाएगा। तो big O notation का पता होने से आपको थोड़ा आइडिया आ जाता है कि प्रोग्राम कितना एफिशिएंटली बिहेव करेगा, जैसे इनपुट साइज ग्रो होगी वो प्रोग्राम का complexity कितना ग्रो होता है। तो इसीलिए जब आप प्रोग्राम लिख रहे हो तो लोग बोलते हैं कि ऑर्डर ऑफ एन स्क्वायर की जगह थोड़ा कम में सर्च करो। तो पहले इसको हमने लीनियर सर्च से शुरू किया था तो वो ऑर्डर ऑफ एन हुआ था एक्चुअली, लेकिन ऑर्डर ऑफ लॉग एन उससे भी कम है, ठीक है। और जैसे आठ की एरे है तो उसका ऑर्डर ऑफ एन होगा आठ आइट्रेशन, लेकिन आठ की एरे का लॉग एन होगा तीन आइट्रेशन, तो लॉग एन काफ़ी कम होता है एन से, तो ये काफ़ी एफिशिएंट है। तो आई होप आपको थोड़ा पता चला होगा दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप इसको थम्स अप कीजिए और आपके जो हिंदी बोलने वाले दोस्त हैं जो डेटा स्ट्रक्चर सीखना चाहते हैं उनके साथ शेयर कीजिए। नेक्स्ट वीडियो में हम अरे के बारे में।